हलो मेरे प्यारे चात्रों आज आप सभी को अर्दवार्शिक परिच्छा कच्छा दस कचित्रकला का पेपर बताने वाले हैं यह जितने भी प्रश्ण बताएंगे आप सभी इसको तयार कर लिजेगा आपके बूड के एक्जाम में यही सब प्रश्ण आने वाले हैं और यदि अभी तक आपका अर्दवार्शिक परिच्छा नहीं हुआ है तीस प्रश्ण पत्र को एकदम देखके सभी प्रश्णों को तयार करके आप परिच्छा देने जाईएगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं देखिए आपको चित्रकला के पेपर होगा टोडल कितने नंबर कराएगा सत्तर नंबर का प्रश्ण राता है और समय मिलेगा आपको दो घंटा तीन मिनट का लेकिन आपका बोड के एक्जाम होगा तो वहाँ पे तीन घंटा पंद कीजिएगा देखिए प्रस्ण पत्र कख गतिन खंडों में विभक्त है सभी खंड को करना अनिवार है खंड को ओमर पर हल करना है यह ओमार स्टीट आपको बोड के एक्जाम में मिलेगा यहाँ देखिए खंड का के सभी प्रश्णों का आपको बताते हैं सभी प्रश्णो यहां पर देखें आपका प्रस्णुन इस्टार्ट होता है कि निम्य रिखी वह विकल्बी प्रशनों के चार विकल्प मौ उए से एक सही उतर का चूनदा है याने qui आपको विकल्प सही paar उसी का answer आपको देना है जी भी प्रशन का एंस्वर आपको पहले से आ रहा हो आप कमेंड बाक्स में लिख सकते हैं कि इस प्रशन का ये एंस्वर होगा यहाँ पे सभी प्रश्णों के बारे में आप सभी को बताते हैं सभी प्रश्णों को आप एक जगर लिखिए और सभी प्रश्णों को आप जरूर याद कर लीजिए ठीक है देखें पहला प्रश्ण है यह बोर्ड की एक्जाम 2024 में पूछा गया प्रश्ण है आप पिछले साल के प्रस्णों को देख लिजेए आपको उसमें प्रस्ण देखने के लिए मिल जाएगा तो आपको यहां पर गारंटी देड़े कि maximum जो क्वेशन आपको यह अर्दवार्स篇क परिच्छा में पूछा गया है यह मैक्सिमम जो क्वेस्टन आपकी बोर्ड की एक्जाम में पूछा गया प्रस नहीं है इसलिए इन सभी प्रशनों को आप जरूर एक जगर लिख के जरूर याद कर लिजिए देखें आपका प्रापसन है दोनी होगा चित्र होगा रंग होगा साफ रंग होगा तो वड़ो का मतलब वहता एक तो अक्षरा पड़ते वहता है एक होता है तो वह क्लीं होता हुदि प्रस में हक्श्ण कौन से होता तो ये आपका जो नाम बदर याद रखियेगा लाल पीला ठीक है और नील ये जो हते हैं कि प्राथ मीक के अंतर हाते हैं तो यहां पर आपसम से ऊप्हें मैं कि आपका का सही हो जाए गया प्राथमिक अंटरक यहां सतने प्रकार के होते हैं के बारे में ज्रूर याद रिखांड चार प्रकार होते हैं और प्रकार में चार प्रकार ज rent मुत CH आप इसे डारेक्टर रखेएगा चतारश्ट में दोंगे और कौनकुसे रखेगा बहुत पूच्छा सफेद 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 कर गुद्र दुषे विपरित्त बिनगों कि संख्या पूछ लेता है कभी कभी कि ततर श्रंग निमने लिखित में से कौन सा है आप आपको हरा इस तरह करके आप इन दोने रंगों की याद रहेंगे रखेंगे आप आसानी सुसका इंस्वर दे सकते हैं ठीक है अगला प्रशन देखिए आपका धानी रंग का विरोधी रंग कौन सवह होता है अप्शन को द्यान से पॉल लीघेए और आप दिया है यहाँ दिया है अपे और पे लिष्या निला इसका विरोधी रंग क्या होता प्रष्ण प्रस्ण कर दो और यादर को नोरी होता है संबायों सफेद का विरोधी रंक पूछ सकता है जैसे दानी का पूछा यहाता है ठीक है अगला प्रस्ण क्या है आपका कि वाट मैं पेपर का प्रियोग किस माध्या में होता है तो यहां जल माध्यां तैल माध्यां टेंपरा माध्यां यह चूडित माध्यां तो वाट मैं जो पेपर होता है इसका प्रियोग जो टेंपरा माध्या में होता है इसका सही प्रश्ण दखिए आपसे पूछ लिया पीला का विरोधी रंग क्या होता है अभी बता है रही आप सन्वे दिया है का लाल होगा आपका नीला होगा हरा होगा याद होगा तो यहाँ पीला की रोधी रंग आप याद रखिएगा नीला होता है पीला की रोधी रंग क्या होता है नीला होता है इस जरूर याद रखिए अगला देखिए पेस्टल रंग किस प्रकार के होते हैं आपको बतारा कि जो पेस्टल रंग होता है कैसा होता है पेस्टल रंग उसमें बने उसमें ले होना चाहिए रंग साइस भरना उचित भरना और रेखाएंग आप असपा शूरूप से खिचे ये सभी गुर्ड उसमें होना चाहिए किस से आता है रंग से रहा से इन सभी से चित्र में क्या प्लबारा आत ओप्षी जैसे यहां पर आपका अगला 2 रंगरा ? इसके लुए इंद्र में पूषता हैं ? इंद्र धनुस में कितने रंग वुते हैं ? इस दोनों आपश्यों को जरूरो याद रखिएगा यहां पी पूछा एकि जो समुद्र का छो हरा रंग है उसका विरोधी रंग कान कुंसा होता है यहां धानी दिए लाल दिया है पीजा दिया है यहां पर प्रसन आप देखेंगे तो आपके घर के फोर्स बनता है तो इसमें कौन सा चित्र बनाए जाता है बृत्य के आकार को बना जाता है चित्र होता है आयतकार होता या खश्ट फुझा का हता हुए सब्सक्राइब बनाना चाहिए लेकि इन सब में सबसे उप्युक्त कौन सा होता है तो होता है इस प्रशन का जवाद पहले वह आपसन सही हो जाएगा अगला देखिए हरा रंग का कौन सा है यानि हरा रंग यानि आपको बताना है जो हरा रंग होता है कौन सा रंग होता है प्राथमिक रंग होता है गरम रंग होता है तर्ष्ट रंग होता है दिवती रंग होता है तो देखिए हरा रंग जो हता है आप को अंतरगत आता है इसका सही जौब क्या हो जाएगा आपका चोथा नंबर हो जाएगा अब यहां देखिए दो-तीन प्रश्ण आपको बताते इसे जरूर याद रखेगा गरम रंग पूछे गरम रंग कौन से हो तर लाल जो होता है लाल देखें कि जैसे आग जलता है तो उ के अंतरगत आ जाते हैं इसके लाप प्राथमी रंग के अंतरगत बता है कि नीला याद रखिएगा पीला याद रखिएगा ठीक है नीला याद रखिएगा और इसके साथ में पीला याद रखिएगा और एक रंग और होता है आपका लाल ठीक है कौन से होता है लाल यह जो तो जो आप सें बता है वोगी उप्रूर चौकर को आप जरूर ध्यान द़ीजिए गाए तो कि बैगनी रंग कि इसे बनता है हखरा रकाल और कौन लैए शफेद और को मिलाएंगे या क insecure और या पर लाल को मिला. बशाये जाता था बंट यहां पर लाल के प्रात्मिक रंग नीला क्या है आंपका प्राथमिक रंग क्य। रगताता है प्राथ्मिक रंगों के मिलाने से आपका दूसरा रंग मिला यह बाइगनी रंग आप से पूछेंगा जिसे कमेंट बाक्स में लगा यह धी रेंब आपको आपका होगा ठीक जरूर आप लीवाइड है लाल रंग यह नहीं पर चार कोल जो हता है कारबन का एक रूप होता है तो चार कोल क्या एक ग्रफाइड होते हैं इसका सही जवाब हो जागा पहला अगला प्रसंद देखिए चित्र में गहरा रंग विशेश कर क्या दर्शाने के लिए होता है जो चित्र बनाते हैं उसमें गहरा रंग पेंसिल से समारते हैं आप लोग तो गहरा रंग बन जाता है गहरा रंग क्या दिखाने के लिए होता है जो गहनत्तो को दिखाता है किसक तो अग्या दर्शानी के लिए होता है अगला पुर्षण देखी आप प्रूप्रशम्हाइव्ञें यह बोड की इक्थरल बहुत पूचा गया प्रस्न है कने चल्म किस भासा लिए गया है यह बोड के अगला प्रसन आप देखिए कि निम्नलिकित में से दिवती रंग कौन सा ह ओझेज़ने पोण बता है पिर इसके अपैं के डीयुती रंग कौन होता है लीला प्राथ्किक रण प्रांग सिर्फ रहा यह पीन नारंगी इं तोटल नीला पीला हो गया आप सब फूछता कभी-कभी पेपर में जिसकेंड मतलब द्यूटी रंगों की बिशांगे तीन होता है कौन-कौल नारंगी ये दियोधी रंग के अंतरगत आते हैं इन सभी प्रशनों को आप जरूर याद रखिए अगला देखिए उत्तर परदेश में राजय ललित कल्हा अकादमी कहां इस्तित रौप परदेश जो राजय ललित कल्हादमी जो और लखनवों में इस्तित है आप सुभी को पता है कि उत्तर परदेश की राजदानी क्या है लखनवू और यहीं लखनवू में आपका राज्य ललित कल अकादमी इस्तित है अगला प्रसन देखी जो लाश्ट प्रसन आपका है बविकल्पी का जामिती आलेखन में परियोग होता है अब जो ज परियोग किया जाता है इसका सही जवाब तीसरा वाला अफसान सही हो जाएगा जितने प्रसन बताएं बविकल्पी कि इन सभी प्रशनों को आप ज़रूर अदम नोट करके लिख लिएगा आपकी बोर्ड के एक्जाम में मैक्सिमम इनी सभी प्रशनों रिपीट होते रहत हैं अब पिछले साल के प्रशनों को देखें होंगे इससे आपको पता होगा जितने प्रशन आपको बताएं बोर्ड के एक्जाम में प्रशन आएंगे देखे निर्देश दिया है कि खंडखा की आलेखन कला अत्वा प्राक्ति दिश्च चित्र में से केवल एक कही चित्र आपको बनाना है आपकी एक होता है प्राक्ति दिश्च इन दोनों में से केवल एक ही प्रश्ण आपको बनाना है चलिए प्रश्ण आपको बता देते हैं देखें आपका प्राकिती दिर्षिका जो है बीज गुड़े 15 सेंटिमीटर के आयक आयत में एक दिरिष से चित्र तैयार कीजी जिसमें प्राता कालीन गाओं का दिरिष्यों चित्र हो एक बड़ा पेड जोपड़ी के पीछे हो सुर्य उदे हो रहा हो नदी के निकट ना हो पच्छी आस्मान में उड़ रहे हो दिरिष्य चित्र जल अथो पेश्टल रंगों का प्रियोग करना है तो आपको इसमें क्या क्या दिखाना है चित्र एक बड़ा पेड दिखाना है जोपड़ी दिखाना है सूर्य दिखाना है नदी नाव दिखाना है आसमान पच्छी सब दिखाना है ठीक हो दा प्राकिति-द्रिष्ट के बारे में यह सब आपको दिखाना है अथ्वा में देखी आलेखन में कि बनाई जो भारतिय फूल पत्तियों तथा कलियों पर आधारी थो इसमें यह था अस्थान पर किसी पसु पसु अथवा पच्छी का समयों करना रहता है तो दोनों प्रश्णों में से कोई एक ही प्रश्ण आपको करना है अगरा देखिए खंग यह निवार रहता है आपके लिए कि निम्लिखित में से किसी दो का इस्मृति चित्र पेंसिल द्वारा बनाई है चित्र की माप 15 cm से कम आपको नहीं रखना है प्लेट में रखा सेव चाकू इसके साथ में सुराई बनाना है आपको फिर एलार्म सबख्यों है बनाना है चित्र कलाई के इस दिए आप के एकजाम के आरल सभी कराते रहते हैं साथ में और अर्दवार सिंग परिच्छा के इतने भी पेपर इससे में हो रहा है वो सभी पर आपको करा रहे हैं सभी प्रशनों के से एकदम आप तयार कर लेजिए आपको माईकसिमपुक्छित प्रशने के लिए खमें फिक जी के लायक की आपको नहीं है तो आपको ये वीडियो की लाइक के लिए चैनल पर नाहीं को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को सेयर करें